Hello everyone, welcome back to my channel. जय माता दी, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है सोमवार के दिन की है और अभी शाम के बजे थे चार और बच्चे सभी स्कूल से आ गए थे और बाबू ट्यूशन चला गया था। और बाबू जब ट्यूशन चला जाता है उसके बाद मैं जो है पूरे घर में कर लेती हूँ जो शाम वाली झाड़ू होती है वो, तो पूरे घर में मैं झाड़ू कर ली थी। तो सुबह में एक बार झाड़ू पोछा हो गया रहता है तो शाम में बहुत ज़्यादा डस्ट नहीं रहता है, हल्के फुल्के से ही रहते हैं, तो जल्दी ही झाड़ू हो जाता है। तो झाड़ू करने के बाद जो है हैंड वॉश कर ली और थोड़ा सा फेस को भी मैं धो ली थी। और आजकल ना मतलब मेरे फेस और पूरे बॉडी में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहता है। फेस हल्का सा भी पानी डालिए ना तो बिल्कुल भी ड्राई हो जाता है, खींचने सा लगता है। तो शाम में भी एक बार फेस वॉश करके ऐसे ही नॉर्मल पानी से मॉइस्चराइज़र लगा लेती हूँ तो थोड़ा सा मतलब ठीक लगता है। उसके फ्रेंड्स मैं आ गई थी किचन में और जो मैं दोपहर वाले खाने के बर्तन साफ़ की थी वो सारे बर्तन मैं रखी थी, सभी के पानी जो है निकल गए थे। तो यहाँ पे मैं स्टैंड में बर्तन भी लगा दे रही हूँ। और यहाँ पे जो बास्केट के पानी है ना बर्तन वाले, यहाँ पे नीचे जो है ना बूंद बूंद से जो गिरे रहते हैं ना उसको भी मैं वाइपर से साफ़ कर दी हूँ। और उसके बाद इधर मैं इंडक्शन पे रख दी हूँ दूध गर्म करने के लिए। तो यहाँ बड़ी वाली बेटी का थोड़ा सा तबीयत ख़राब चल रहा है, उसको ज़्यादा वीकनेस लग रहा है तो दूध तो बिल्कुल भी नहीं पीती है। लेकिन मैं आजकल उसको ज़बरदस्ती दूध थोड़ा सा ही देती हूँ, ज़्यादा नहीं देती हूँ, थोड़ा सा गिलास में गर्म करके और उसमें बोर्नवीटा डाल करके मैं दे देती हूँ। तो यहाँ पे वो खड़ी थी और मैं ज़बरदस्ती बोल रही थी बेटा और थोड़ा सा ही दूध पी लो क्योंकि आज देर रात तक जग के पढ़ना होता है, प्लस टू में है वो। जब एग्ज़ाम आता है ना तो बच्चे ज़्यादा ही मेहनत करने लगते हैं, मतलब पूरा साल वो नहीं करेंगे लेकिन एग्ज़ाम के टाइम ना बिल्कुल भी नहीं सोते हैं, जिसके चलते इन लोग के अंदर बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाता है। तो दूध मैं उसको दे दी थी और इधर मैं बना ली थी चाय, तो अपने लिए और हस्बैंड के लिए मैं चाय बना ली थी। तो यहाँ पे देखिए चाय मैं बाहर लेकर के जा रही हूँ, तो हस्बैंड यहाँ वैन में बैठ करके अपना जो मोबाइल में न्यूज़ वगैरह या जो भी उनको देखना रहता है, सुनना रहता है, तो वो वैन में ही जा कर के वो आराम से बैठ के सुनते हैं, क्योंकि घर में जो है ना मतलब बाबू था उस समय तो थोड़ा सा हल्ला कर रहा था, तो फिर वो वैन में ही बैठे रह गए। वो ट्यूशन चला गया था तभी तक वो वैन में ही बैठे थे, तो वही मैं उनको चाय दे दी थी और मैं भी चाय पी करके आ गई थी। अच्छा वैन ना मतलब बंद रहता है ना तो कितना भी ठंडी हो लेकिन वैन में बैठ जाइए तो बिल्कुल गर्म लगता है, लगता है रूम हीटर चल रहा है। तो अक्सर करके हस्बैंड जब आते हैं अपने काम से उसके बाद वो वैन में ही बैठे रहते हैं।
तो यहाँ पे कुछ कपड़े थे, छत से ला करके मैं रख दी थी और इसको भी मैं फोल्ड कर ली हूँ। बाबू भी ट्यूशन से आ गया था और अभी शाम का बज गया था साढ़े पाँच। और बाबू को डेढ़ घंटा मैडम ट्यूशन पढ़ाती हैं तो चार से ये साढ़े पाँच बजे तक ट्यूशन में था। तो जस्ट अभी ये आया ही था और सभी कपड़े फोल्ड करने के बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में। और यहाँ कल मैं शाम में ना मतलब दाल मंगाई थी तो दाल को ऐसे ही ड्रेसिंग टेबल के पास आप लोग देखे होंगे कि ये पड़ा हुआ था। तो मैं चार दाल मंगाती हूँ ना अरहर, मूंग, मसूर और चने दाल। तो छोटी वाली बेटी से बोली थी तो वो सिर्फ लेकर के आई थी चना दाल और मूंग दाल, मसूर दाल, वो अरहर की दाल भूल गई थी। तो फिर मैं यहाँ पे उसको रखने जा रही थी। फिर जब मैं देखी इसमें अरहर का दाल नहीं था तो इसको एक साइड कर दी हूँ और उसको बोली हूँ, बेटा जाओ, एक के जी अरहर का दाल ला दो तो मैं चारों दाल मिक्स करके रख दूँगी। तो वो चली गई है तुरंत अरहर का दाल लाने और इधर मैं साइड में कर दी, क्योंकि जब चारों दाल मिक्स करके रख दी दीजिए तो अच्छा रहता है। तो मैं ऐसे ही सभी चारों दाल एक एक के जी मंगा करके सब कुछ एक में मिक्स करके रख देती हूँ तो मेरा एक महीना आराम से चल जाता है। और मेरे यहाँ दाल ज़्यादा सभी लोग खाते हैं, मैं भी अपना वेट लूज़ करती हूँ तो दाल ज़्यादा ही खाती हूँ, रोटी चावल कम कर दी हूँ। तो इसीलिए और आटा को भी रख दी हूँ और अभी जो शाम में जो मेरा डिनर होता है वो मैं जल्दी ही बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैं लग गई हूँ डिनर बनाने में और मैं कोशिश करती हूँ कि साढ़े सात, आठ बजे तक मैं अपना जो है डिनर कर लूँ। तो आज मैं बनाऊँगी मिक्स वेज और रोज़ रोज़ ना मतलब गोभी पत्ता गोभी, मटर खा के बिल्कुल भी बच्चे भी बोर हो गए हैं और हम लोग भी बोर हो जाते हैं। तो आज मैंने सोचा कि चलो आज मिक्स वेज ही बना लेती हूँ, बच्चे लोग को भी पसंद है और सभी लोग खा लेंगे। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई रख दी हूँ गरम करने के लिए। सभी सब्जियाँ मैं कट कर ली थी और यहाँ पे पनीर को भी मैं कट कर ले रही हूँ। और आज तो मौसम बहुत अच्छा हुआ था, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं था, लेकिन अभी शाम के टाइम में जो है ठंडा लगने जाता है। और मेरे ना ज़्यादातर सिर में ठंडा लगता है, अगर मैं सिर में या तो स्टॉल नहीं रखूँ या तो कैप नहीं लगाऊँ तो मेरा सिर ना दर्द होने लगता है, जैसे लगता है ना सिर में ही बर्फ़ पड़ रहा है ऐसा लगता है, तो इसीलिए मैं कैप लगा लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं देखिए कढ़ाई को रख दी थी, उसमें तेल डाल दी थी और उधर जो है कढ़ाई गर्म हो गया था और उसमें प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट ये सब डाल के मैं भून ले रही हूँ। और उसके बाद सब कुछ जो प्याज, लहसुन, अदरक सब कुछ हल्का सा भुन गया था, उसके बाद सभी बेसिक मसाले डाल दूँगी। तो यहाँ पे सभी मसाले भुन गए थे। उसके बाद मैं यहाँ पे जो भी मैं सब्जियाँ कट की थी, मटर था और गाजर मेरे यहाँ ख़त्म हो गया था, मटर था, पत्ता गोभी था, शिमला मिर्च था, फूल गोभी था, सब कुछ मैं डाल दी थी। लेकिन इसमें क्या हुआ ना कि पत्ता गोभी थोड़ा सा ज़्यादा पड़ गया, जिसके चलते सब्जी का टेस्ट थोड़ा सा मीठा हो गया था। फिर भी चलिए हेल्दी था।
और बहुत मतलब कम मसाला मैं यूज़ की थी। और जबकि ये सब सब्जियों में ना थोड़ा सा तेल मसाला ज़्यादा ही डालने पे सब्ज़ी अच्छी होती है, लेकिन मैं थोड़ा सा कम ही डाली थी। और उसके बाद इधर मैं सिंपल सादा रोटी बना रही हूँ, हस्बैंड आ गए थे, कुछ बात कर रहे थे। तो मेरा डिनर बन गया था और मैं भी डिनर कर ली थी, हस्बैंड बच्चे सभी लोग डिनर कर लिए थे। और अभी जो टाइम हो रहा था, बज गया था नौ और मैं उसके बाद आ गई हूँ दोबारा से किचन में और जो भी बर्तन थे सभी बर्तन मैं धो ली हूँ। तो थोड़े ही बर्तन थे, जैसे आप लोग देख रहे होंगे ऊपर में जो है ना बर्तन में कढ़ाई वगैरह जो भी आटा वाटा मैं गुथती हूँ, चकला, बेलन, तवा, ये सब मैं हर दिन में दोनों टाइम ही साफ़ करती हूँ। मैं इसको बिल्कुल भी नहीं रखती हूँ। ये आदत पड़ गया है, दोनों टाइम रोटी बनेगी तो साथ ही साथ मैं धो लेती हूँ। लेकिन हाँ जूठे जो बर्तन हम लोग धोते हैं ना, उससे मैं चकला, बेलन और ये आटा गूँथने वाला नहीं धोती हूँ। तो ये सब पहले ही मैं धो ली थी, जैसे रोटियाँ बना लेती हूँ, उसी टाइम मैं धो के रख देती हूँ। तो ये छोटा सा ही बास्केट है ना तो ये बर्तन बिल्कुल ज़्यादा हो जाता है। तो पहले जो बर्तन धोई थी वो सब मैं इसमें रख दूँगी और उसके बाद जो अभी खाने वाले बर्तन है ना, सभी लोग खाए हैं जो, ये बर्तन मैं अभी धोऊँगी। तो सभी तो मैं धो ली थी, बस खाने वाले ही बर्तन थे, इसको भी मैं धो करके बास्केट में ही रख दूँगी। तो ये जो बर्तन है इसको मैं अभी स्टैंड में नहीं लगाऊँगी, इसको मैं अगले दिन सुबह में स्टैंड में लगा लूँगी। तो ये सब काम कर लीजिए तो सुबह में बहुत ज़्यादा आराम होता है। अब तो मेरी आदत पड़ गई है, ना जाने मुझे याद भी नहीं है कितने दिनों से बच्चे छोटे थे, स्कूल जाने लगे थे, उसी टाइम से मैं चाहे जैसा भी हालात हो, मैं शाम में ही अपना किचन बर्तन सब करके सोती हूँ। एक आदत सब पड़ गया, कर लीजिए तो बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। उसके बाद यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन काउंटर पे। तो किचन काउंटर बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था, तो इसको भी मैं गीला कपड़ा कर ली हूँ और ऐसे ही इसको भी साफ़ कर लूँगी। और अभी जो है ना, मतलब सिंपल सादा पानी से ही इसको साफ़ कर रही हूँ। तो उसके बाद जो है ना, नेक्स्ट डे सुबह में जब लंच बन जाता है उसके बाद मैं बहुत अच्छे से क्लीन करती हूँ, मतलब सर्फ या तो विम बार लगा करके। तो इस टाइम ऐसे ही हल्का सा हाथ लगा लीजिए तो किचन साफ़ सुथरा हो जाता है। तो यहाँ पे हल्का हल्का जो है ना टाइल्स पे भी मैं हाथ मार ली हूँ और नीचे भी, और देखिए किचन बिल्कुल भी साफ़ सुथरा हो गया हो गया है। तो रात में ही किचन साफ़ सुथरा करके सोना चाहिए, जूठे बर्तन नहीं रखने चाहिए, कभी तवा को और चकला बेलन को भी गंदा नहीं रखना चाहिए और ना ही जूठे वाले बर्तन से उसको साफ़ करना चाहिए। ये कुछ छोटी छोटी बातें हैं जो हम house wife को याद रखनी चाहिए। इससे ना मतलब किचन साफ़ सुथरा रहता है तो हमारे हम लोग के यहाँ ना अन्नपूर्णा जो है, लोग बोलते हैं कि किचन में अन्नपूर्णा निवास करती हैं, तो ये सब साफ़ सुथरा ही रखना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए सब कुछ किचन काउंटर साफ़ करने के बाद जो कि, किचन के कपड़े होते हैं ना उसको भी मैं साफ़ करके रख दी हूँ, तो साइड में ही रख देती हूँ यहाँ पे। और मैं पानी पी ली थी और अभी जो है ना काम करते करते बज गया था दस। तो यहाँ पे पालक लाए थे हस्बैंड, तो मैं सुबह में पालक ही बनाऊँगी, तो रात में ही मैं इसको मतलब तोड़ करके रख लेती हूँ क्योंकि सुबह में ना बहुत ज़्यादा काम हो जाता है।
तो इसीलिए मैं ये साग जो तोड़ने वाला काम है रात में ही कर लेती हूँ। तो ऐसे मैं रूम में नहीं गई हूँ, दूसरे रूम में हस्बैंड बेड पे हैं और बच्चे वाले रूम में बच्चे लोग अपना पढ़ रहे थे, टीवी देख रहे थे, पूरा फैला हुआ था। तो मेरे समझ में नहीं आ रहा था कहाँ बैठी, तो यहीं पे मैं ना मतलब पावदान पे बैठ गई थी और अपना साग को भी बना ले रही हूँ।